मित्रों, आइए जानते हैं 2023 में सावन अमावस्या की तिथि, स्नान, दान तथा शुभ मुहूर्त और अमावस्या का महत्व। सादर प्रणाम मित्रों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका मित्र Kamal Kishor. मित्रों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, हिंदू धर्म में सावन माह को सबसे पवित्र माह माना गया है। इस माह में भगवान शिव की पूजा अर्चना भक्ति भाव बड़े जोरों से होती है। तो मित्रों, इस बार की अमावस्या कुछ ज़्यादा खास है, क्योंकि सावन माह की अमावस्या में शिव की विशेष कृपा मिलती है। तो जानते हैं सावन माह की अमावस्या के बारे में। श्रावण मास की अमावस्या तिथि को सावन अमावस्या के नाम से जाना जाता है। इसे हरियाली अमावस्या भी कहते हैं। सावन के समय में बारिश का मौसम होता है, जिससे पृथ्वी पर चारों ओर हरियाली छा जाती है। हरियाली को प्रकृति यानी माता पार्वती का स्वरूप माना जाता है। इतना ही नहीं, हरियाली अमावस्या के दिन पेड़ पौधे लगाने से भी पुण्य लाभ होता है। इसके अतिरिक्त आप अन्य अमावस्या की तरह इस दिन भी स्नान और दान करके पुण्य प्राप्त कर सकते हैं। इस दिन भी आप पितृदोष से मुक्ति के उपाय कर सकते हैं। आइए जानते हैं इस साल सावन अमावस्या कब है और स्नान दान का शुभ समय क्या है। पंचांग के अनुसार 2023 में सावन अमावस्या यानी हरियाली अमावस्या का प्रारंभ 16 जुलाई दिन रविवार को रात दस बजकर आठ मिनट पर हो रहा है। इस तिथि की समाप्ति अगले दिन 17 जुलाई सोमवार को देर रात बारह बजकर एक मिनट पर होगा। स्नान दान के लिए उदया तिथि मान्य होती है, इसलिए सावन अमावस्या 17 जुलाई 2023 दिन सोमवार को मनाई जाएगी। सावन अमावस्या 2023 के दिन पितरों की तृप्ति के लिए पिंडदान, तर्पण, श्राद्ध, कर्म आदि किए जाते हैं। पितृदोष से मुक्ति के उपाय भी आप इस दिन कर सकते हैं। सावन अमावस्या 2023 के अवसर पर आप अपनी राशि अनुसार पौधे लगाकर भी पुण्य प्राप्त कर सकते हैं। अमावस्या पर पितरों की पूजा करने से परिवार में सुख, शांति और समृद्धि आती है। तो मित्रों, यह सावन के माह में आप मन से पितरों तथा शिव की पूजा करें और उनका आशीर्वाद पाएं। मित्रों, उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मित्रों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें तथा कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव का जयकारा जरूर लगाएं। हर हर महादेव।